नमस्कार विद्यार्थियों और मेरे साथियों, आज हम इस एक महत्वपूर्ण वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं model question paper according to new education policy. यदि हम बात करें तो नई शिक्षा नीति के अनुसार आपका जो मुख्य परीक्षा होगी, यूनिवर्सिटी की एग्ज़ाम होगी, वो टोटल सेवेंटी मार्क्स यानी सत्तर अंक की होगी। यानी हम कहें तो आपका जो भी पेपर है, मेजर, माइनर, ओपन इलेक्टिव, उसका हंड्रेड मार्क्स का पूरा पेपर है, जिसमें से हम पहले बता चुके हैं कि थर्टी मार्क्स का आपके महाविद्यालय में सीसी होगा और सेवेंटी मार्क्स की आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम होगी। अब सत्तर नंबर की आपकी जो मुख्य परीक्षा होगी विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी के द्वारा ली जाएगी, उसमें मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से होगा। हम यहाँ पर दो चीज़ें देखेंगे कि आपके कितने क्वेश्चन आएंगे और उनका नंबरों का वितरण यानी डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से होगा, और आपके पेपर में या आपके सिलेबस में कितनी यूनिट है उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा। हम पहला उदाहरण लेके दे रहे हैं कि यदि आपके पेपर में टोटल पाँच यूनिट है, आपका जो भी सिलेबस है, जो भी पेपर है आपका, जो मेजर हो या माइनर हो या ओपन इलेक्टिव, वहाँ पर यदि पाँच यूनिट है तो उन पाँच यूनिट के अंकों का विभाजन यानी मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन इस तरीके से दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? यूनिट फर्स्ट यदि हम लोग देखें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यूनिट फर्स्ट जो है वो फोर्टीन मार्क्स की, यूनिट सेकंड भी फोर्टीन की, यूनिट थर्ड भी फोर्टीन की, यूनिट फोर भी फोर्टीन की, यूनिट फाइव भी फोर्टीन की। इस तरीके से टोटल यहाँ पर क्या हो गया, आपको लास्ट में सेवेंटी मार्क्स यानी सत्तर अंक दिखाई दे रहे हैं। यानी हम लोग ने क्या कहा कि प्रत्येक यूनिट है, प्रत्येक इकाई आपकी कितने नंबर की होगी, चौदह चौदह नंबर की आपकी इकाई हो जाती है। आगे चलते हैं, इसी प्रकार कुछ ऐसे पेपर से, जैसे मैं बात कर रहा हूँ यही पेपर जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं, इसमें टोटल कितनी यूनिट दे रखी है, छः यूनिट दे रखी है। तो इनमें अंकों का विभाजन कैसा है, तो इसमें अंकों का विभाजन है एक यूनिट ग्यारह अंक की, दूसरी ग्यारह अंक की, तीसरी, चौथी, पांचवी और छठी, ये सब बारह बारह अंकों की रहेगी। अर्थात यहाँ पर टोटल मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कितने का हो गया, सेवेंटी मार्क्स का हो जाता है। अब हम चल रहे हैं यहाँ से मॉडल पेपर की तरफ, क्या आपका पेपर कैसा आएगा। तो मॉडल पेपर है, पेपर कोड दिया हुआ है one two three four five, जो भी ऊपर, अ, यूनिवर्सिटी के द्वारा कोड दिया जाएगा, हमने एक दो तीन चार पाँच दे दिया है। आप कौन सी क्लास में, तो bsc_first year, examination subject आपका CHEMISTRY, पेपर कौन सा है तो major second, minor, open elective, और इस पेपर का जो स्पेशल नेम है वो है एनालिटिकल CHEMISTRY। अब हम बात करते हैं, यहाँ पर एक नोट दिया हुआ है आप लोगों के लिए, एक सावधानी दे रखी है। क्या है कि सभी तीनों खंडों के प्रश्न निर्देशानुसार करें। अंकों का विभाजन खंडों के साथ दिया गया है। Attempt question of all three section is directors distribution of marks is given with section, ऐसा कुछ लिखा हुआ है यहाँ पर। अब आगे चलते हैं यहाँ से हम लोग।
यहाँ पर देखेंगे आप टोटल आपके इस क्वेश्चन पेपर में तीन सेक्शन है, तीन खंड है। उन तीनों खंडों को वन बाय वन हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले आपको जो दिखाई दे रहा है वो है आपका सेक्शन वन यानी खंड ए। खंड ए में देखें तो इसका जो नाम दिया हुआ है वो अति लघु उत्तरीय प्रश्न दिया हुआ है, यानी very short answer type question. अब खंड अ में टोटल कितने क्वेश्चन आएंगे तो लिखा हुआ है स्क्रीन पर तीन प्रश्न आएंगे। प्रत्येक प्रश्न कितने अंकों का रहेगा तो प्रत्येक प्रश्न चार अंकों का रहेगा। अर्थात यदि हम कहें तो थ्री इंटू फोर यहाँ पर कितना आ गया, खंड ए आपका बारह अंकों का रहेगा। आ गया होगा समझ में आपको। तो खंड अ में कितने प्रश्न आएंगे, तीन प्रश्न आएंगे और प्रत्येक प्रश्न चार अंक का रहेगा। मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कितना हो गया, बारह अंकों का आपका हो जाता है। अब आगे चलते हैं हम लोग, कौन कौन से प्रश्न है, किस तरीके से प्रश्न आ सकते, हम ये गारंटी नहीं लेते, हम ये नहीं कहते कि प्रश्न यही आएंगे और यही छप जाए तो भी बड़ी बात नहीं है। इसलिए हम क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि प्रश्नों का समावेश कैसे किया जा रहा है उसको आप समझिए। अवकलन किसे कहते हैं, अवकलन के सूत्र को नियम को समझाइए। उसके और में दे रखा समाकलन किसे कहते हैं, निम्नलिखित फलनों का समाकलन कीजिए। उसमें नीचे कुछ फलन दे रखे हैं, जैसे यहाँ पर फलन दे रखा है साइन एक्स, यहाँ पर फलन क्या दे रखा है, यहाँ पर फलन दे रखा है साइन एक्स दे रखा है, उसके बाद two cos x three x दे रखा है, थ्री एक्स एक्स बी स्क्वायर दे रखा है और एक और क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर टू है, सार्थक अंक किसे कहते हैं, उनका परिकलन कैसे करेंगे। उसके और में एक और क्वेश्चन दे रखा है, ईसाई एस आई इकाई क्या होती है उसको समझाइए। यहाँ पर जो क्वेश्चन जब प्रिंट हुआ तो यहाँ पर एस आई इकाई हिंदी में प्रिंट होना रह गया, तो आप लोग उसको एस आई इकाई पढ़ लेना। अ, अगला जो उसके और में क्वेश्चन दे रखा है, write a note on the window operating system, और उसका और में दे रखा है तीसरे प्रश्न के और में, अ, पावर पॉइंट कैसे काम करता है समझाइए। तो विद्यार्थी एक बात अवश्य ध्यान रखें कि प्रत्येक प्रश्न के और में प्रश्न आएगा, यानी कि हम कह सकते हैं कि क्वेश्चन जो आ रहा है, जैसे हमने यहाँ पे देखा विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम, इसके और में क्या आ गया, पावर पॉइंट्स आ गया, तो प्रत्येक प्रश्न के और में प्रश्न रहेगा। अब चलते हम यहाँ से खंड ब की तरफ। खंड ब में आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ स्पष्ट कि खंड ब यानी कि सेक्शन बी, जो सेक्शन बी या खंड ब दे रखा है उसको बोलते लघु उत्तरीय प्रश्न कहते हैं, यानी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। इसमें टोटल कितने प्रश्न आएंगे, तो इसमें चार प्रश्न आएंगे। प्रत्येक प्रश्न कितने अंक का रहेगा, सात अंक का रहेगा। यानी ये वाला जो सेक्शन है कितने मार्क्स का हो गया, ट्वेंटी मार्क्स का ये सेक्शन हो जाता है। ठीक है, तो फोर इंटू सेवन यानी ट्वेंटी एट हो गए। तो कितने प्रश्न आ रहे हैं यहाँ पर, चार प्रश्न आएंगे और प्रत्येक प्रश्न सात अंक का रहेगा। अब पहला प्रश्न क्या है, लघु गुणक को निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर समझाइए, उसकी परिभाषा, प्रकार, लघु गुणक के भाग और इसके नियम। इसके और में क्या क्वेश्चन दे रखा है, निम्न पर संक्षिप्त संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, write note on the following, difference between integration and differentiation, between differential and integration, और explain maxima and minima. Question number two दे रखा है, write the type of electronic transition, explain it, और उसके और में write application of ultraviolet spectroscopy. Question number third है, पेपर क्रोमेटोग्राफी किसे कहते हैं, इसका सिद्धांत समझाते हुए इसकी प्रायोगिक विधि का वर्णन कीजिए। Explain the principle of paper chromatography, describe the experimental method.
और आगे दे रखा है एक्सप्लेन, उसके और में explain the principle of what is called gas chromatography, describe its method. प्रश्न क्रमांक चार, ली शातेलिए नियम क्या है और इसके सिद्धांत और इसके अनुप्रयोग। अगला उसके और में वांडाप समतापी समीकरण और समायतनिक समीकरण को व्युत्पन्न कीजिए। तो ये तो हमारा हो गया खंड ब यानी सेक्शन बी। अब चलते हम सेक्शन सी की तरफ। स्क्रीन पर आपको सेक्शन सी दिखाई दे रहा है। सेक्शन सी यानी इसको बोलते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन यानी दीर्घ उत्तरीय। टोटल कितने प्रश्न आएंगे? दो प्रश्न आएंगे। प्रत्येक प्रश्न कितने अंक का? पंद्रह अंक का। मार्क डिस्ट्रीब्यूशन कितना हो गया? तो टू इंटू फिफ्टीन यानी कि थर्टी मार्क्स का हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर टोटल कितने का हो गया? थर्टी मार्क्स का। यानी अभी तक हम देखें तो कितने प्रश्न आ गए? पहले खंड में थे आपके तीन प्रश्न, दूसरे खंड में थे आपके चार प्रश्न और तीसरे खंड में आपके आगे दो प्रश्न। तो इस तरीके से हम लोग देखें तो टोटल आपके प्रश्नों की संख्या कितनी आएगी एग्जाम में? नौ प्रश्न आएंगे वहाँ पर। अब इसमें किस तरीके से प्रश्न पूछे गए? निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो देखो विद्यार्थी पंद्रह नंबर का एक बड़ा प्रश्न तो आ नहीं सकता, तो डेफिनेटली ये किस में आएगा? ये सेक्शन के अंदर रहेगा। तो निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। फिंगरप्रिंट क्षेत्र, हुक का नियम, कंपन के प्रकार, बंकन कंपन, घूर्णन कंपन spectra, M S Excel, M S Word, operating system, Linux और कंप्यूटर के अनुप्रयोग। इसी प्रकार इसके और में संयुग्म डाइन का निर्धारण, निर्धारित हेतु वुडवर्ड फाइजर नियम की व्याख्या कीजिए। ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रकार, उनके कार्यों का वर्णन कीजिए। केपीकेसी के मध्य संबंध को स्थापित कीजिए। क्रोमेटोग्राफी के सिद्धांत को समझाइए। यथार्थता और परिशुद्धता किसे कहते हैं? ये क्वेश्चन नंबर टू चल रहा है। और इसके और में आप देखें कॉलम क्रोमेटोग्राफी की व्याख्या कीजिए। त्रुटियां किसे कहते हैं, इनका वर्गीकरण कीजिए। इनपुट और आउटपुट डिवाइस क्या है, इसको समझाइए। तो साथियों ये इस तरीके से आपका पूरा पेपर डिज़ाइन होकर आएगा। कोई सा भी पेपर हमने से भी यहाँ पर सिर्फ एक CHEMISTRY का एग्जाम्पल लेकर समझाया है। आपका फिजिक्स हो गया, बॉटनी हो गया, जियोलॉजी हो गया, हिंदी लिटरेचर हो गया, बायोकेमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी, मैथमेटिक्स, जो भी आपका विषय है, sociology, political science, history, economics, accounting, जो भी आपका सब्जेक्ट है उसमें पेपर का पैटर्न इसी तरीके का रहेगा। तो I hope ये जो वीडियो हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगता है तो इसको लाइक अवश्य करें, अपने दोस्तों तक इसको शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें अवश्य बताएं कि ये वीडियो कैसा लगा, हमारा छोटा सा प्रयास आप लोगों को पसंद आया या नहीं। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और हमें एक मोटिवेशन प्रदान करें ताकि हम आपके लिए इसी तरीके से नए नए वीडियो लेकर आते रहें। धन्यवाद, thank you.